नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9news में। मैं हूं आपके साथ श्रुति और अब खबर महाराष्ट्र से। महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हैं। यहाँ पर कांग्रेस, एनसीपी और शिवसेना की महाआघाड़ी सरकार है और महाराष्ट्र में विधानसभा शीतकालीन सत्र के दौरान उद्धव ठाकरे ने जो किसानों की कर्ज माफी को लेकर जो ऐलान दिया है, जो ऐलान किया है, उसको लेकर यहाँ पर बात करेंगे। उद्धव ठाकरे ने किसानों किसानों के दो लाख रुपए तक का लोन माफ करने का ऐलान किया है, जबकि विपक्ष यानी कि बीजेपी इसका विरोध कर रही है। बीजेपी का आरोप है कि उद्धव ठाकरे ने यहाँ पर पूर्ण कर्ज माफी का जो वायदा है, वादा है उसे पूरा नहीं किया है। इसको लेकर यहाँ पर बीजेपी जो है इसका विरोध कर रही है। वहीं आपको बता दें कि बीजे विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस ने आरोप लगाया है शिवसेना की अगुवाई वाले सरकार पर पूर्ण कर्ज माफी के वादे को पूरा नहीं करने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा, उद्धव सरकार ने बेमौसम बारिश की वजह से नुकसान झेलने वाले किसानों को प्रति हेक्टेयर पच्चीस हजार रुपए की सहायता देने में नाकाम रही। सीएम बनने से पहले उद्धव खुद ये मांग उठाते रहे हैं। यहाँ पर जिस तरह से महाराष्ट्र में विधान का विधानसभा शीतकालीन सत्र के दौरान उद्धव ठाकरे ने ऐलान किया कि दो लाख रुपए जो है किसानों के किस दो लाख रुपए तक का लोन किसानों के माफ़ करने का ऐलान किया। विपक्ष ने पूर्ण कर्ज माफ़ी की मांग करते हुए सदन से वॉकआउट कर लिया। यानी कि यहाँ पर जो विपक्ष है वो यहाँ पूर्ण कर्ज माफ़ी का यहाँ पर मांग कर रहे हैं। वहीं सीएम उद्धव ठाकरे ने विधानसभा के शीतकालीन सत्र के आखिरी दिन ऐलान करते हुए कहा, किसानों का दो लाख रुपए तक लोन माफ कर दिया जाएगा। पैसों का सीधा किस पैसों को सीधा किसानों के बैंकों में बैंकों खाते में डाला जाएगा। ये स्कीम लगभग मार्च से शुरू होगी। वहीं इसके अलावा बता दें कि ठाकरे ने लोन माफ किए जाने की कट ऑफ डेट तीस सितंबर दो हज़ार उन्नीस बताते हुए कहा, लोन की अपर लिमिट दो लाख रुपए रहेगी। ये योजना जो है वो ज्योतिराव फुले कर्ज माफी योजना के नाम से जानी जाएगी। इसके अलावा कर्ज का कर्ज समय पर चुका देने वाले किसानों को स्पेशल स्कीम भी दी जाएगी। बता दें आपको कि महाराष्ट्र में विधानसभा शीतकालीन सत्र के दौरान उद्धव ठाकरे ने किसानों के लिए ये बड़ा ऐलान किया है। खैर, ये जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बता सकते हैं और आगे तमाम जानकारी के लिए, बड़ी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।